नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है प्रदीप शर्मा, आप देख रहे हैं technology up YouTube चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी जानकारी, एक ऐसे ऐप के बारे में बताने जा रहा हूं जो आपके काफ़ी काम आएगी। और जब ये वीडियो आप खुद देख लेंगे पूरी तो आप खुद कहोगे कि हाँ यार, कमाल की ये ऐप है, क्या-क्या आपको जो है इसमें फीचर मिलता है, क्या-क्या आपको बेनिफिट मिलेगा। जब वीडियो देखेंगे, जब मैं मोबाइल पे इंस्टॉल करके आपको दिखाऊंगा तो फिर आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा कि किस तरह से इस ऐप को हमें यूज करना है, कैसे इंस्टॉल करना है। और सबसे अच्छी खास बात इस ऐप की मेरे को ये लगी कि इसके लिए आपको एक भी रुपया जेब से नहीं देना पड़ता, यानी कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले जो है मैं एक छोटी सी स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। पिछले हफ्ते मैं अपने दोस्त के साथ उसके ऑफिस गया और जैसे ही हम उसके ऑफिस के रिसेप्शन पर वहाँ पर पहुँचे, वहाँ का जो रिसेप्शन पे जो सिक्योरिटी गार्ड था उसने एक रजिस्टर जो है उसके सामने रख दिया मेरे दोस्त के सामने, और मेरे दोस्त ने अपने नाम के आगे पी मेंशन कर दिया। तो मैंने उससे पूछा कि यार ये पी में क्या मेंशन किया, तो कह रहा पी का मतलब ये होता है Present, यानी कि आज की जो है मेरी attendance लग गई। फिर मैंने उससे पूछा अगर कोई छुट्टी पे रहता है तो फिर क्या मेंशन करते हो, करा एल यानी कि लीव। और मैंने कहा कोई जो Half-day रहता है तो फिर, तो मैंने उसने मेरे से कहा कि Half-day का मतलब है एच डी यानी कि Half-day. और मैंने कहा अगर हॉलीडे रहता है तो करा एच ओ। तो मैंने कहा आपकी कंपनी में कितने, आपका ये जो ऑफिस है कितने कर्मचारी काम करते हैं, कितने एम्प्लॉई काम करते हैं, करा होंगे डेढ़ सौ के आसपास। तो मैंने कहा सबका जो है attendance ऐसे ही मैनुअली Manage करते हो रजिस्टर में, करा हाँ ऐसे ही करते हैं। और मैंने कहा जब सैलरी देने का टाइम आता है तो फिर कितने दिन लग जाते हैं कैलकुलेट करने में कि कौन कितने दिन आया, कितना Half-day लिया, तो कह रहा दो तीन दिन लग जाते हैं, बट हम Manage कर लेते हैं। तो दोस्तों मेरे दोस्त के ऑफिस की तरह पता नहीं कितने सारे ऐसे ऑफिस हैं, कितनी सारी ऐसी कंपनियां हैं, कितने सारे ऐसे लोग हैं जो अपना खुद का बिजनेस करते हैं, वो अभी भी जो है अपने एम्प्लॉय का यानी कि जो कर्मचारी हैं उनके, उनकी attendance इस तरह से मैनुअली तरीके से जो है Manage करते हैं, यानी कि रजिस्टर में पी लिखना, एल लिखना, इस तरह से अभी भी जो है Manage करते हैं। तो आज की ये वीडियो देखने के बाद आपका काम आसान हो जाएगा, आपका टाइम भी बचेगा, रिसोर्स भी बचेंगे और आपको एक ऐसा ऑप्शन भी मिल जाएगा कि आप जो है अपने एम्प्लॉय, आपके जो कर्मचारी हैं उनका काम जो है मोबाइल से ही Manage कर सकते हैं। चलिए जब आप ये वीडियो देख लेंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। मैं आपको लेकर चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों यहाँ पे मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और इस ऐप का नाम है Quick Payroll. इस ऐप का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और यहाँ पे गूगल का जो प्ले स्टोर है वहाँ पे सर्च करेंगे Quick Payroll के नाम से तो इस तरह से ऐप आ जाएगी। यहाँ पर आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा, आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां पे जाके वहां से भी इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन है, मैं चलिए इंस्टॉल कर लेता हूँ, फिर आपकी आपको जो है पूरा प्रोसेस इसका दिखाता हूँ। तो यहाँ पे सात एम बी की जो ऐप है, तो यहाँ पे कुछ सेकंड के बाद ये जो इंस्टॉल हो जाएगी। यहाँ पे देखिए इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गया है। जैसे ही ऐप इंस्टॉल हो जाएगी यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, बाकी आपके मोबाइल में भी आ जाएगी। किस तरह से इसका आइकन आपको दिखेगा, यहाँ पे देखिए Quick Payroll इस तरह से आइकन दिखेगा आपके मोबाइल में, तो इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको कुछ सेकंड के बाद इस तरह से जो आपके सामने पेज आएगा, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर जो है मेंशन करके और यहाँ पे नीचे देखिए गेट ओटीपी का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करना है तो आपके मोबाइल पर जो है ओटीपी आएगा। तो चलिए मैं मोबाइल नंबर मेंशन करके फिर आगे का प्रोसेस आपको पूरा दिखाता हूँ। जैसे आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी नंबर यहाँ पर मेंशन करके यहाँ पे देखिए वेरीफाई नंबर का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करना है। जैसे इस पर प्रेस करेंगे यहाँ पर आपसे जो डिटेल मांगी जाएगी अकाउंट क्रिएट करने की, तो यहाँ पर आपको अपना नाम देना है, यहाँ पर ईमेल एड्रेस और यहाँ पे आपका मोबाइल ऑलरेडी वेरीफाइड आ रहा है, यानी कि ग्रीन ओके हो गया, मतलब आपका मोबाइल नंबर ऑलरेडी वेरीफाई हो गया। तो ये आपका मोबाइल, आपका नाम, आपकी ईमेल आईडी यहाँ पे मेंशन करके यहाँ पे देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करना है। तो चलिए ये भी मैं डिटेल मेंशन करके कंटिन्यू करता हूँ। यहाँ पे मैंने डिटेल मेंशन कर दी है, नाम, यहाँ पे ईमेल आईडी और यहाँ पर मोबाइल नंबर ऑलरेडी वेरीफाई है। अब यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पर प्रेस कर देता हूँ। इस पर प्रेस करने के बाद यहाँ पे please add your business with quick payroll, तो यहाँ पर आपको अपनी कंपनी का नाम मेंशन करना है। तो जो भी आपकी कंपनी का नाम है यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ, जैसे कि मेरी कंपनी का नाम है technology up, तो यहाँ पे मैं technology up मेंशन कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद how do you want to generate employee code, यहाँ पे ऑटो जनरेट का ऑप्शन है, यानी कि ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है। अगर आप कस्टम कोड मतलब अपने हिसाब से जनरेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे कस्टम कोड सेलेक्ट कर सकते हैं। कस्टम जैसे आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे तो उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन है, तो ये आपके को जो है फैसिलिटी मिल जाएगी कि ऑटो जनरेट करना है आपकी एम्प्लॉय का कोड या फिर कस्टम, तो जो आपके हिसाब से जो आपको अच्छा लगे वो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू, और जैसे कंटिन्यू करेंगे उसके बाद यहाँ पे what is the most common day for weekly off, यानी कि आपकी कंपनी में जो है वीकली ऑफ कौन सा रहता है। मोस्टली जो है कंपनी में संडे का ही रहता है। अगर आपका सैटरडे संडे रहता है तो यहाँ पे दोनों सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे ऐड का ऑप्शन है, इस पर प्रेस कर देना है। और जैसे इस पर प्रेस करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपकी कंपनी का नाम आ जाएगा। यहाँ पे what you can do with quick payroll, यहाँ पे देखिए आप एम्प्लॉय मतलब इस ऐप के द्वारा आप क्या क्या कर सकते हो। यहाँ पे employee and day wise attendance लगा सकते हो, attendance auto कैलकुलेटर है यहाँ पे, एक्सपोर्ट attendance इन एक्सेल और पीडीएफ, यानी कि जो आपकी एम्प्लॉय जो attendance है उसको आप एक्सपोर्ट कर सकते हो पीडीएफ में, एक्सेल में। उसके साथ साथ यहाँ पे एक नया ऑप्शन आपको जल्द देखने को मिलेगा payroll कैलकुलेशन का, यहाँ पे अभी कमिंग सोन है, तो आपको और भी नए फीचर आपको देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे देखिए लेट्स ऐड एम्प्लॉय फर्स्ट, और यहाँ पर ऐड करना है और आपको आपका जो एम्प्लॉय है आपके कंपनी में उनकी डिटेल यहाँ पे मेंशन करनी है। तो चलिए वो डिटेल मेंशन कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे एम्प्लॉय कोड, उसका फुल नेम, यहाँ पे उसका कॉन्टैक्ट नंबर और यहाँ पे डेट ऑफ ज्वाइनिंग कब से उसने जो है डेट ऑफ आपकी कंपनी को ज्वाइन किया है वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। यहाँ पर आपको एम्प्लॉय का जो है पूरी डिटेल मेंशन करनी है, जैसे कि एम्प्लॉय कोड, उसका पूरा नाम, उसका कॉन्टैक्ट नंबर, कब से उसने जो है ज्वाइन किया, और यहाँ पर ऐड फ्रॉम कॉन्टैक्ट लिस्ट, इस पर प्रेस करके जो है कॉन्टैक्ट से भी जो है आप उसको ऐड कर सकते हो। और उसके साथ साथ जब नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे what is the rest day for Pradeep, जैसे जो भी आपके एम्प्लॉय का नाम रहेगा, यहाँ पे कौन सी छुट्टी के दिन रहता है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो अपने हिसाब से, जैसे कि ट्यूसडे या फिर वेडनेसडे, सैटरडे, संडे है, वो अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करना है कंटिन्यू, तो यहाँ पे देखिए ऐड हो गया और यहाँ पे एक्टिव इनएक्टिव ऑल का ऑप्शन है। इसके अलावा यहाँ पे ऐड का और भी ऑप्शन है, इस पर जाकर और भी एम्प्लॉय जो है आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे देखिए एम्प्लॉय की जो है डिटेल ऐड हो गई है, इस पर प्रेस करके आप एडिट भी कर सकते हो। यहाँ पे अगर वो कर्मचारी यानी कि एम्प्लॉय छोड़ देता है नौकरी तो यहाँ पे डेट ऑफ एग्जिट का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आप प्रेस करके जो है डेट ऑफ एग्जिट भी मेंशन कर सकते हो। यहाँ पे देखिए attendance का एक ऑप्शन है, इस पर प्रेस करके अब यहाँ पे मंथ, यहाँ पे डे और ईयर आ रहा है, इस पर प्रेस करके आप जो है चेक कर सकते हो। यहाँ पे Present, Absent, पेड यहाँ पे आपको दिखता चला जाएगा और जितने भी एम्प्लॉय रहेंगे वहाँ पे उसकी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। इसके साथ साथ अगर आपको ईयर का सेलेक्ट करना है या फिर मंथ का सेलेक्ट करना तो यहाँ पे प्रेस कीजिए और यहाँ पे मंथ भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे मई का चेक करना है या फिर उसका जब से उसने ज्वाइन किया है उसके बाद से जिस महीने का आपको चेक करना है वो आप कस्टम करके यहाँ पे सेलेक्ट भी कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अभी नवंबर में मैंने जो इसकी ज्वाइनिंग डेट ऐड करी है तो यहाँ पे हम इस ये इस तरह से जो इसका चेक कर सकते हैं Present, यहाँ पे इस तरह से आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ पे अगर ये Absent है तो यहाँ पे Absent मार्क कर सकते हैं, या फिर पेड लीव है तो पेड लीव भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे अगर ओवर टाइम किया तो यहाँ पे ये भी करके और यहाँ पे आवर्स कितने आवर्स ओवर टाइम था यहाँ पे ऐड कर सकते हो। यहाँ पे Sick Leave पे तो इस पर करके ऐड भी कर सकते हो, तो यहाँ पे Sick Leave में जो है ऐड हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो आ गया है ऑप्शन। अब यहाँ पे देखिए काफी सारे एम्प्लॉय अगर ऐड रहते हैं और आपको जो है एक दिन की छुट्टी देनी है सभी के लिए, कंपनी का कुछ हॉलीडे आया तो यहाँ पे देखिए बल्क अपडेट का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करके यहाँ पर आप जो है फेस्टिवल या फिर Half-day ओवर टाइम यहाँ पर जो है आप सेलेक्ट भी कर सकते हैं फेस्टिवल देके। और यहाँ पे देखिए अप्लाई, यहाँ पे रिमार्क करके जैसे गांधी जयंती आई कुछ भी आई वो यहाँ पे आप रिमार्क देके और उसके बाद यहाँ पे ऐड का ऑप्शन है, ऐड अप्लाई कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे आएगा do you want to bulk update, यहाँ पे यस कर दीजिए। तो जितने भी एम्प्लॉय रहेगा उसमें जो है अपडेट आ जाएगा। देखिए बल्क अपडेट सक्सेसफुली इस तरह से अपडेट भी कर सकते हैं, आपको मैनुअली बार बार हर एम्प्लॉय का करना नहीं पड़ेगा। इसके बाद आप जब होम स्क्रीन पर आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है एक क्विक समरी मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए Active, Present, Absent, paid leave, यहाँ पे मंथली रिपोर्ट्स और यहाँ पे देखिए डाउनलोड का भी ऑप्शन है। इस पर प्रेस करके जो है आप यहाँ पे अलाउ से आपको पूछेगा क्योंकि आपके मोबाइल में जो है डाउनलोड होगा तो यहाँ पे आपको परमिशन देना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए डाउनलोडिंग कंप्लीट, डाउनलोड हो जाएगी। इस तरह से डाउनलोड होगी आपके सामने आ जाएगी भाई टोटल Active डेज कितने थे, यहाँ पे Present कब था, कितने दिन, और यहाँ पे Half-day, यहाँ पे total Absent on paid leave, यहाँ पे इस तरह से जो है पूरी डिटेल आपको एक्सेल में दिख जाएगी। यहाँ पे यहाँ से तो आप डेली रिपोर्ट ले सकते हो और यहाँ पर जो है मंथली रिपोर्ट डाउनलोड कर सकते हो। और इसके साथ साथ एम्प्लॉय ऐड करना तो यहाँ पे एम्प्लॉय ऐड ऑल रिपोर्ट्स, यहाँ पर ऑल का ऑप्शन है ऑल रिपोर्ट्स का, तो यहाँ पर जाके जो ऑल रिपोर्ट्स भी ले सकते हो। जितने भी आपके एम्प्लॉय रहेंगे उनकी डिटेल जो है एक्सेल में डाउनलोड होकर आपके सामने आ जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से इस ऐप को आप यूज करके एक अच्छी तरह से मैनेज कर सकते हैं। जो मैनुअली रजिस्टर में इसकी हाजिरी लगाते हैं यानी कि जो पीएल लिखते हैं, आप इस ऐप के माध्यम से अपने जो एम्प्लॉय, अपने जो कर्मचारी है उनकी जो attendance लगा सकते हैं। और जब मंथ कंप्लीट हो जाए तो आप जो है डेली रिपोर्ट भी जो है डाउनलोड कर सकते हैं, मंथली रिपोर्ट भी जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस ऐप का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर की, आपको पसंद आई होगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इस ऐप का लिंक दे दिया है, वहां पर जाकर इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। इसके बारे में आपकी क्या राय है, क्या फीडबैक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। मैं प्रदीप शर्मा फिर मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।